Hello Friends, Welcome back to my channel Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही पैरा संदर सर्ड डिजैन लेके आई हूँ इसको बनाना बहुत ही आसान है तो आएए Friends देखते हैं से कैसे बनाते हैं तो चलिए Friends स्टार्ट रहते हैं टुटोरियल Friends इस पैटन को बनाने के लिए हमें 12 के multiple plus 5 करके फंदे लेने होंगे यहाँ पर मैंने 17 फंदे लिए हैं यहाँ पर मैंने इस पैटन को दो बार बनाया है लेकिन आपको मैं सिर्फ एक बार बना के दिखाऊंगी यह वाला यहाँ से लेकर के यहाँ तक आगे आपने इसी पैटन को फिर से रिपीट करना है यह हमारा चैया लाने का डिजाइन है सीधी तरफ से शुरूँगा डिजाइन की फर्स्ट हो सीधी साइट अब देखेगा फ्रेंट ध्यान से देखेगा डिजाइन बनाने से पहले थोड़ा से मैं आपको बता देती हूँ कि हमने कैसे करना है तो आपको इजी हो जाएगा समझने में यह तो हमारा एज का फंदा है तीन फंदे हमने गैप के लिए रखे हैं दो डिजाइन के बीच में फिर 9 फंदों में हमारा डिजाइन बनेगा फिर 3 फंदे हमने उल्टे बुनने हैं गैब देने के लिए और लास्ट का यह हमारा एज का फंदा है तो देखे का फ्रेंट सबसे पहले हमने क्या करना है एज के फंदे को आप सिलिप कर लीजिए बुन लीजिए यहाँ पर मैं सिलिप कर लेती हूँ धागे को अपनी तरफ करेंगे और 3 फंदे हम उल्टे बुनेंगे यह हमारे गैब के फंदे हैं आप चाहे तो 2 फंदे भी रख सकते हैं अब धागे को पीछे करेंगे अब 9 फंदों में हमने डिजाइन बनाना है तो फ्रेंट ध्यान से देखेगा यह हमारे 9 फंदे हैं वीच वाला जो फंदा है इसके दोनों तरफ हमने जाली बनानी है इस चीज का आप ध्यान रखेगा तो हमने 4 फंदे पहले सीथे बुनने हैं यहाँ से हम पैटन बनाना शुरू कर रहे हैं तीन चार चार फंदे हमने सीथे बुनने हैं आप धागे को अपनी तरफ करेंगे यानि जाली बनाएंगे और यह हमारा सेंटर का फंदा है इसको हमने सीथा बुनना है अब इसके इधर भी हमने जाली बनानी है तो धागे को अपनी तरफ करेंगे और आगे के चार फंदे हम सीधे बुन लेंगे तो फ्रेंट्स इस तरह आप देख सकते हैं ये बीच में जो सेंटर का फंदा है इसके दोनों तरफ हमने जाली बनाई है अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और जो गैप के तीन फंदे हैं इनको हम उल्टा बुन लेंगे धागे को पीछे करके एज के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे तो यहाँ पर हमारी फर्स्ट रो बनके कंप्लीट होती है अब आते हैं बैक साइड में बैक साइड में हमने क्या करना है जो फंदे इधर हमने उल्टे बुने हैं इधार हम सीथे बुनेंगे और बीच में जो design की फंदे हैं इनको हमने उल्टा बुनना है design की second row back side पहले फंदे को पलवाई slip करेंगे धागे को पीछे करेंगे और तीन फंदे हम सीथे बुनेंगे एक, दो, तीन धागे को अपनी तरफ करेंगे अब बीच में हमारे पहले नौ फंदे थे अब बीच में हमारे ग्यारा फंदे हो गए हैं तो ग्यारा फंदों को हमने उल्टा-उल्टा बुनना है फ्रेंट्स जाली वाले फंदे को बहुत यहां से बुनिएगा 14 फंदे हमने उल्टे बुन लिये हैं, धागे को पीछे करेंगे, और 3 फंदे हम सीधे बुनेगे, जो उठर हमने उल्टे बुने थे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और H के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे, तो यहां पर 2 रो बनके हमारी कंप्लीट हो गई है, अब आते फ्रंट साइड में, डिजाइन की थर्ड रो, अब इधर ध्यान से देखेगा, सबसे पहले एच के फंदे को हम स्लिप कर लेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे जो गैप के हैं, इनको हम उल्टा हुन लेंगे, अब धागे को पीछे करेंगे, अब यहां से हम हमारे डिजाइन की फंदे शिरू हो रहे हैं, और चार फंदे हम सीधे बनेंगे, एक, दो, तीन, चार, धागे को अपनी तरफ करेंगे, यानि हम जाली बनाएंगे, और बीचे आप देख सकते हैं, कि एक फंदे से हमारे तीन फंदे हो गए हैं, तो अब यहां पे हमने ती तीन फंदों को सीधा बनना है, धागा अपनी तरफ हैं, और तीन फंदे हम सीधे बनेंगे, दो, तीन, धागे को अपनी तरफ करेंगे, और चार फंदे हम सीधे बनेंगे, एक, दो, तीन, चार, धागे को अपनी तरफ करेंगे, और तीन फंदे हम उल्टे बनेंगे, धागे को पीछे करके एच के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे तो यहाँ पर थर्ड रोवन की हमारी कम्प्लीट हो गई है अब आते हैं बैक साइड में डिजैन की फोर्थ रो पहले फंदे को परल वाइस हम स्लिप कर लेंगे धागे को पीछे करेंगे तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे एक, धो, तीन धागे को अपनी तरफ करेंगे अब यहाँ पर फंदे आमारे बढ़ गए हैं तो अब हमारे बीच में तेरा फंदे हो गए हैं तेरा फंदे हो उल्टे बुनने हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा तेरा फंदे उल्टे बुनने के बाद धागे को पीछे करेंगे और तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे धागे को अपनी तरफ करेंगे और एच के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे तो यहाँ पर फोर्थ रोबन के हमारी कम्प्लीट हो गई है अब आते हैं फ्रंट साइड में डिजैन के फिप्ट रोग अब इस रोग फ्रंट बहुत ध्यान से देखेगा क्योंकि अभी तक हमारी बीच में फंदे बढ़ रहे थे हमने फंदो को घटाना है सबसे पहले अच के फंदे को हम स्लिप कर लेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे अब धागे को पीछे करेंगे अब हमने चार फंदो का एक करना है सबसे पहले हम फंदो को लूज कर लेते हैं अब यह चार फंदो को हमने लूज कर लिया है धागा हमारा पीछे है अब चारों फंदो को हम आगे की तरफ से चार फंदो का एक कर देंगे अब यहाँ पर हमारे तीन फंदे घट गया है धागे को अपनी तरफ करेंगे और बीच में पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे तीन, चार, पांच पांच फंदे हमने सीधे बुन लिया है धागे को अपनी तरफ करेंगे और फिर से हमने चार फंदों का एक करना है और चार फंदों में हम स्लाई को यह से डालेंगे पीछे की दरब से हम चार फंदों का एक कर देंगे सीधा बुनते वे तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं कि तीन फंदे हमारे यहां घट गए हैं और तीन फंदे हमारे यहां घट गए हैं यानि टोटल हमारे 6 फंदे घट गए हैं बीच में हमारे 7 फंदे हैं यह हमारे सेंटर का फंदा है तीन फंदे हमारे यहां पर बढ़ गए हैं और तीन फंदे हमारे यहां पर बढ़ गए हैं फिर से हमारे यहां पर 9 फंदे हो गए ह एज के फंदे को हम सीज़ा बुनेंगे तो यहाँ पर फिप्ट रो बनके हमारी कम्प्टीट हो गई है अब आते हैं बैक साइड में डिजाइन के 6 रो पहले फंदे को हम परलवाई सिलिप कर लेंगे धागे को पीछे करेंगे और 3 फंदे हम सीज़े बुनेंगे धागे को अपनी तरफ करके और बीच में हमारे 9 फंदे हैं इनको हमने उल्टा बुनना है एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो धागे को पीछे करेंगे और 3 फंदे हम सीज़े बुनेंगे एक दो तीन धागे को अपनी तरफ करके एच के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे तो फ्रेंट्स यहाँ पर हमारी 6 रो बनके कम्प्लीट हो गई है इसके साथी 6 राइनों में डिजैन भी बनके हमारा उबर हो गया है आगे अपनी इनी 6 राइनों को बार बार दोहराते जाना है तो फ्रेंट्स जब आप इन 6 राइनों को बार बार दोहराते जाएंगे तो डिजैन बनके कुछ इस तरह से नजर आएगा बहुत ही प्यारा बहुत ही सुंदर सा डिजान है फ्रेंट्स यह हमारी फ्रेंट साइड है और यह हमारी बैक साइड है इस पैटर्न को आप बच्चों के स्वेटर में, काइडिगन में, कोटी में, जैकिट में कहीं भी अप्लाई करिएगा बनके बहुत ही सुन्दर नजर आता है एक बार ट्राई जरूर करिएगा यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर करें मिलती हूं अगली वीडियो में वीडियो देखने के बहुत बहुत धन्यवाद